हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है यूपीटीटी और super tet hindi व्याकरण की हम क्लास पढ़ रहे थे। आपने तत्सम और तद्भव की थ्योरी को पढ़ा। अभी हम करेंगे क्वेश्चन और आंसर। आप लोग क्वेश्चंस के आंसर बड़े ही ध्यान से दीजिए, सावधानी से दीजिए, क्योंकि इसी तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे और इनको पूरा एक्सप्लेन करके मैं आपको बताऊंगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है। आपको तत्सम पहचानना। तत्सम कौन से होते हैं? ज्यों के त्यों, सांप, चिन्ह, बीड़ा और विस्मय। अभी आप बताइए कि इनमें से कौन सा शब्द है जो कि तत्सम शब्द है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। शायद आपने भी यही दिया होगा। तो विस्मय जिसका अर्थ होता है आश्चर्य, ये क्या है? तत्सम शब्द है। बाकी के सभी के सभी तद्भव शब्द हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर दो, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है। फिर से तत्सम आपको पहचानना है। मुमुक्षु, वरिष्ठ, अंगूठा और उष्मा, इनमें से कौन सा शब्द है जो तत्सम है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है। मुमुक्षु जो शब्द है वो तत्सम है, बाकी के तीनों तद्भव हैं। क्वेश्चन नंबर तीन फिर से पूछा है कि पलंग शब्द का तत्सम रूप क्या है। पलंगा, प्लवंग, पर्यंक और पटल। यानी कि पलंग जो शब्द है वो तद्भव है, तो इसका तत्सम रूप क्या होगा, संस्कृत में क्या रूप होगा। तो ऑप्शन नंबर सी सही है इसका आंसर, पर्यंक होता है इसका तत्सम रूप। याद रखिए आगे से। क्वेश्चन नंबर चार, अभी आपको बताना है इन चार शब्दों में से कौन सा तद्भव है। दिन, अंधकार, स्कंद और कपास। अभी अभी अंधकार मैंने आपको पुरानी वाली वीडियो में बताया था, तो अंधकार कौन सा है? तत्सम शब्द है, इसको अंधेरा होगा इसका तद्भव। तो इसमें से आपको बताना है कि तद्भव कौन सा है। तो ऑप्शन नंबर डी सही है, कपास। कपास जो है वो तद्भव शब्द है और कपास का जो तत्सम होता है वो होता है करपास। और जो दिन है, दिन एक तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव होता है वो होता है दिवस। और अंधकार का मैंने आपको बताया अंधेरा। और जो स्कंद है उसका होता है कंधा, जो इसका जो तद्भव शब्द है वो होता है कंधा। तो ये तीनों है तत्सम। कपास का, कपास एक तद्भव शब्द है, इसका होता है करपास। आंसर नंबर डी हो गया सही। क्वेश्चन नंबर पाँच, अखरोट शब्द का तत्सम रूप बताइए। अखरोट क्या एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? अक्षवाट, अक्षरोट, अक्षोट और अशरोट। तो आंसर नंबर इसका बी सही है, सॉरी इसका आंसर नंबर सी सही है, वो है अक्षोट। आंसर नंबर सी, ये आंसर यहाँ पर सी होगा, ये टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर आंसर नंबर सी होगा अक्षोट। क्वेश्चन नंबर छः है, अकार्य शब्द का तद्भव रूप क्या है। अकार्य एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव रूप बताना है। अकाम, अकाज, अकारथ या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो जो अकार्य शब्द है वो तत्सम शब्द है और इसका तद्भव हो जाएगा अकाज। ऑप्शन नंबर बी इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन, टकसाल का तत्सम रूप क्या है? टकसाल एक तद्भव शब्द है और इसका जो तत्सम रूप है वो क्या है? टंकशाला या फिर टंकशाल, टकसाल या टकशाला। तो आपको बताना है कि इसका तत्सम रूप क्या होगा। तो वो है ऑप्शन नंबर ए, और वो है टंकशाला। टंकशाला को बोलते हैं टकसाल। क्वेश्चन नंबर अभी आठ है कि आपको चारों में से तत्सम जो शब्द है वो पहचानना है, कौन सा शब्द अपने तत्सम रूप में है? भैंस, बारह, सच या पाद। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, पाद। बाकी के तीनों तद्भव रूप में है। पाद जो शब्द है वो तत्सम रूप में है, क्योंकि जो पाद होता है इसका तद्भव होता है पैर, यानी कि हमारे पाँव। और जो भैंस है वो तत्सम शब्द तद्भव शब्द है, इसका जो तत्सम शब्द होगा भैंस का वो होगा महिषी। और जो बारह है इसका तत्सम होगा द्वादश, और जो सच है उसका तत्सम होता है सत्य। तो पाद क्या है? तत्सम रूप है, इसका तद्भव होता है पाँव या फिर पैर। आंसर नंबर डी सही हो गया। क्वेश्चन नंबर नौ है, गोबर का तत्सम रूप क्या है? तो गोबर का तत्सम रूप क्या है? गुरुबर, गोमय, गहबर या गुब्बर। इसका आंसर आपको बताना है। ऊपर वाले ये ए बी सी या बी डी इनको देख करके कंफ्यूज नहीं होना है, जस्ट आपको कंफ्यूज के लिए है। इन चारों में से आपको आंसर बताना है कि आंसर क्या होगा। और गोबर का जो तत्सम रूप होता है वो होता है गोमय। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। गोबर क्या एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है गोमल या फिर गोमय। बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर दस, देवर का तत्सम शब्द होता है देववर, द्विवर, दुर्वर और द्वितीयवर। तो देवर का तत्सम शब्द क्या होगा? देवर का तत्सम शब्द होता है द्विवर। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया ये? बी, ना कि ये तीनों के तीनों। तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिए, द्विवर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्न शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा नहीं है ये बताना है आपको। तुरंत, आज, धीरज और खरपर, इन चारों में से कौन सा शब्द है जो तद्भव नहीं है? अभी जो खरपर शब्द है वो तत्सम शब्द है। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर सही हो जाएगा। और इसका जो तद्भव होता है वो होता है खप्पर या फिर खपड़ा। और जो तुरंत है, ऑप्शन नंबर ए में आप देख रहे होंगे तुरंत, तुरंत क्या है? एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है त्वरित। आज, आज भी एक तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है अद्य। और धीरज, ये भी एक तद्भव शब्द है, इसका अर्थ होता है तद तत्सम होता है धैर्य। और जो खरपर है ये एक तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव होता है वो खप्पर होता है। Option number D.
क्वेश्चन नंबर बारह है अभी कि इनमें से जो नीचे दिए गए जो तत्सम और तद्भव हैं, इन शब्दों के युग्म में से कौन सा युग्म में गलती है, मिस्टेक है। क्षीर खीर, दही दही, दुग्ध दूध, घृत और घी, इन चारों में से कौन सा जो पेयर है वो ठीक नहीं है तत्सम और तद्भव का। ऑप्शन नंबर बारह का आपको आंसर देना है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है वो गलत है, वो है दही और दही। कैसे गलत है कि जो दधी है वो तत्सम शब्द है और इसका तद्भव दही होता है। तो आप समझ रहे होंगे दही नहीं, यहाँ पर दधी होना चाहिए था, दधि, ध धनुष वाला ध होता, दधि और दही, तो ये आंसर सही था। दही और दही ये, ये जो जोड़ा है वो गलत है। तो टोटल तत्सम और तद्भव के आपने बारह क्वेश्चन किए और इसी टाइप के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो आपको ये कैसे समझ में आएगा, कैसे सॉल्व करेंगे, इन्हें आप बहुत बार देखेंगे, बहुत बार रिवाइज करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि कौन से शब्द हैं जो संस्कृत में और हिंदी में सेम हैं और कौन से इनका रूप बदला हुआ है, उनका मीनिंग क्या है। दोस्तों आगे और भी टॉपिक हैं जिन्हें हम कवर करेंगे। यूपीटीईटी और सुपर टीईटी दोनों की तैयारी चल रही है, तो आप लोग मेरे साथ ज्वाइन कीजिए और आपकी पूरी तैयारी सभी सब्जेक्ट में मैं आपकी करवा दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।